तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको sony alpha कैमरा के अंदर एक ऐसे फीचर के बारे में बताऊंगा जिसकी मदद से आपकी editing की जो स्पीड है वो एकदम हाइपरसोनिक सुपर स्पीड में कन्वर्ट हो जाएगी। What's up my lovely friends, hope you guys are doing fantastic today. आजकल आप देख ही रहे हैं कि नए नए कैमरे लॉन्च हो रहे हैं और 4K जो रेजोल्यूशन है वो एकदम नॉर्मल HD जैसा हो गया है हर कैमरे में। इनफैक्ट स्मार्टफोन में भी 4K होता है, राइट। और अब तो हमको 4K कम लगने लगा है क्योंकि 6K और 8K आना शुरू हो गए। हम में से कई लोगों के पास बहुत ज़्यादा पावरफुल सिस्टम नहीं है। हमारे सिस्टम HD video को तो अच्छे से एडिट कर लेते हैं, लेकिन जैसे ही हम 4K डालते हैं उसमें वो जर्क हो के चलता है या फिर रियल टाइम प्लेबैक नहीं देता, जिससे editing में बहुत दिक्कत आती है। अब बहुत सारे sony alpha यूज़र्स को ये नहीं पता कि हमारे कैमरे के अंदर एक फ़ीचर होता है जिसकी मदद से आपकी ये दुविधा और ये प्रॉब्लम दूर हो सकती है। मैं इस वीडियो के लिए अपना सोनी a6400 use करने जा रहा हूँ, बट ये ऑलमोस्ट सारे कैमरों में मिलेगा आपको। सेटअप एकदम सिंपल है। कैमरा मेन्यू में जाइए, मेन्यू में जाने के बाद आपको यहाँ पे आना है, इस पर्टिकुलर पेज पे आना है और इसमें आपको नीचे सबसे एंड में एक ऑप्शन दिखेगा proxy recording. आपको बस इसको ऑन करना है। अब जब आप इसको ऑन कर लेते हैं तो आपके स्क्रीन पे देखिए ये एक छोटा सा प्रॉक्सी का साइन बन के आएगा, which means कि आप अपनी प्रॉक्सी फाइल रिकॉर्ड कर रहे हैं। ये फीचर क्या करता है थोड़ा ये भी बता दूं आपको। ये क्या करता है कि आप जब एक 4K video record करते हैं तो ये साथ ही साथ एक बहुत ही लो क्वालिटी की फाइल रिकॉर्ड करता है जिसका नाम वगैरह सब कुछ सेम होता है आपके ओरिजिनल फाइल से। ये जो ओरिजिनल फाइल्स हैं ये 4K और इनका साइज़ देखिए कितना कितना हैवी फाइल है ये, और वहीं पे इनकी जो प्रॉक्सीज हैं वो देखिए कितनी छोटी हैं। तो मतलब ये किसी भी तरीके के कंप्यूटर में आराम से एडिट हो सकती हैं। ये जो टेक्निक है ये ऑलमोस्ट सारे सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं। आपका DaVinci Resolve, Premiere Pro, Final Cut Pro, Avid, Vegas, Sony Vegas, सब में मिलेगा आपको प्रॉक्सी शूट editing का ऑप्शन। आइए देखते हैं कि सेटअप कैसे करना है।
ओके गाइस, तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि SD card में प्रॉक्सी फाइल होती कहाँ है। आपकी जो नॉर्मल फुटेज है वो क्लिप्स फोल्डर के अंदर होती है, जो हाई रेजोल्यूशन फुटेज है, जैसे कि मेरे यहाँ पे 4K footage high resolution है, ये क्लिप्स में है। लेकिन इसी की जो प्रॉक्सी है वो ये जो सब फोल्डर है ना, इसके अंदर आपको मिलेंगी और नाम ऑलमोस्ट सेम होगा, बस एंड में ये देखिए S03 लिखा होगा, जिससे पता लगता है कि ये एक प्रॉक्सी फाइल है। तो गाइस सबसे पहले तो हम यहाँ पे अपनी सीक्वेंस खोल लेंगे। मैं बाय डिफ़ॉल्ट मैं फुल HD में काम करता हूँ और 24 भी यूज़ करता हूँ, तो मैंने वो सीक्वेंस बना लिया है। एक बार जब सीक्वेंस बन जाएगी तो उसके बाद मैं पहले आपको फोल्डर में दिखा देता हूँ जहाँ पे डेटा किस तरीके से रखना है। तो देखिए यहाँ पे मेरे पास दो फोल्डर है, एक में हाई रेजोल्यूशन क्लिप्स रखी हुई है और दूसरे फोल्डर में प्रॉक्सी फाइल रखी हुई है। उनका नाम भी मैंने इसमें जो एंड में S03 था वो हटा दिया है।
मैंने आपको जैसे पीछे दिखाया था ना कि इसमें S03 लिख के आता है प्रॉक्सी फाइल्स में, तो उनको हटाने के लिए आप सिलेक्ट करके F2 दबाएंगे तो सिलेक्ट हो जाएगी और एंड में आप डिलीट करके और फिर टैब मारेंगे तो एक एक करके सारी फाइल चलती चली जाएगी। तो ये काम स्पीड से हो जाता है। वैसे इसकी कुछ ऐप्स भी आती है और एप्पल में तो और भी स्पीड से होता है ये। तो एक बार ये हो गया तो मैं पहले अपनी हाई रेजोल्यूशन फाइल्स को इंपोर्ट कर लूँगा। यहाँ पे इनको इंपोर्ट करने के बाद हम इन फाइल्स को वापस से सिलेक्ट कर लेंगे और मेक श्योर करेंगे कि हमने कुछ और सिलेक्ट नहीं किया, ना ही टाइम लाइन, ना ही कोई म्यूज़िक फाइल, ना ही कोई दूसरी वीडियो, सिर्फ यही फाइल्स। इनको सिलेक्ट करके हम लेफ्ट क्लिक करेंगे और नीचे जाएंगे change source folder, last option ये जो दिख रहा है ना इसमें। अब इसमें जो चेंज फ्रॉम है इसमें तो हम 4K वाले फोल्डर की लोकेशन सेलेक्ट कर लेंगे, जो कि जहाँ पे हमारी हाई रेजोल्यूशन वीडियोस रखी थी, ये फर्स्ट फोल्डर, और यहाँ पे चेंज कर देंगे। और जो 2 है इसमें जाके हमको प्रॉक्सी वाला फोल्डर सेलेक्ट करना है। तो हमने यहाँ पे प्रॉक्सी का फोल्डर सेलेक्ट किया, चेंज किया और डन। अब ये हमारी प्रॉक्सी हो गई है देखने के लिए। अब हम इसको टाइमलाइन पे लेके आएंगे यहाँ पे। अब अगर आप इसको वेरीफाई करना चाहते हैं कि आपने जो करा है वो एक्टिवेट हुआ है, आप प्रॉक्सी पे ही फाइल कर रहे हैं, तो यहाँ पे आके आप जब फिर से क्लिक करेंगे तो ये देखिए ये फाइलें सीधे प्रॉक्सी से उठा रहा है, ना कि ओरिजिनल हाई रेजोल्यूशन उससे। अब एक बार आप अपनी सारी एडिट कंप्लीट कर लीजिए। जैसे ही आपकी एडिट कंप्लीट हो जाएगी आप वापस से सारे फोल्डर्स, इन सारी क्लिप्स को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे चेंज सोर्स फोल्डर में जाके जो नीचे आपने प्रॉक्सी सेलेक्ट किया है सेकंड वाला ऑप्शन 2 वाला, वहाँ पे जाके आप वापस से हाई रेजोल्यूशन वाला फोल्डर सेलेक्ट करके ओपन कर लेंगे एंड चेंज कर देंगे। और ये देखिए ये वापस से हमारे हाई रेजोल्यूशन फुटेज आ गई है 4K वाली। दोस्तों मैं यहाँ पे प्रीमियर प्रो CC 2020 use कर रहा हूँ और यहाँ पे प्रोसेस थोड़ा सा डिफरेंट है। तो इसके लिए हमको पहले फाइल मेन्यू में जाना पड़ेगा और मेरे को आपको दिखाना पड़ेगा कि फाइल फोल्डर को कैसे सेटअप करना है। तो ये देखिए यहाँ मैंने प्रीमियर का एक फोल्डर बनानी है और यहाँ पे वही सिमिलर दोनों फोल्डर है, इसमें 4K original files हैं और इसमें प्रॉक्सी फाइल्स हैं। अब प्रीमियर में आपको मेन जहाँ पे आपकी 4K original file होती है वहीं पे प्रॉक्सी का फोल्डर होना चाहिए। तो मैं इसके अंदर एक प्रॉक्सी का फोल्डर बनाऊंगा, स्पेलिंग वगैरह सब सेम रखनी है जैसे मैं यहाँ यूज़ कर रहा हूँ। और इस फोल्डर के अंदर मैं प्रॉक्सी फाइल्स को लाके जो मैंने बाहर रखी हुई हैं कॉपी कर लूँगा। अब मैं वापस से प्रीमियर प्रो में जाऊँगा और ये सारी जो हाई रेजोल्यूशन वाली क्लिप्स हैं 4K की, इनको इंपोर्ट करूँगा और ये वापस से मेरे 4K files आ गई हैं। ये सारी हाई रेजोल्यूशन है दोस्तों, इसमें अभी प्रॉक्सी अटैच नहीं करी है। सो दोस्तों प्रीमियर थोड़ा डिफरेंट काम करता है, मैंने बताया आपको। प्रॉक्सी अटैच करने के लिए आप यहाँ जाएंगे, इस पर अटैच प्रॉक्सी पर क्लिक करेंगे, प्रॉक्सी अटैच करेगा। लेकिन प्रॉक्सी अटैच करने के लिए ना ये जो प्रॉक्सी फाइल्स हैं उनके नाम के आगे प्रॉक्सी लगा होना चाहिए एक तरीके से, और हमारी फाइल्स में भी वो नहीं लगा, हमारे में C001002 दिख रही हैं, तो हमको वो करना पड़ेगा, अदरवाइज प्रीमियर ढूंढ नहीं पाएगा और ऑटोमेटिकली अटैच नहीं कर पाएगा। आपको मैनुअली एक एक करके करनी पड़ेगी, जो कि बहुत ही पेन है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि हमको कैसे करना है। ये मेरी प्रॉक्सी वाली फाइल्स हैं, इसके अंदर जाएंगे हम, इनको लिस्ट व्यू में कर लेते हैं। अब यहाँ पे हम F2 करके सिलेक्ट करेंगे एक फ़ाइल को, ये इसके आगे underscore capital P ROXY proxy. अब इस लास्ट को पूरा कॉपी कर लेंगे अंडरस्कोर के साथ और टैब दबाएंगे। टैब दबाते ही नेक्स्ट उस पर आ जाएगा। यहाँ पे एक बार क्लिक करके पेस्ट कर देंगे, tab click paste, tab click paste, बस ये करना है और ये आपका काम हो गया। आप मैक में ये चीज़ें बहुत जल्दी होती हैं और इसके ऐप भी आती हैं। अगर आपके पास बहुत सारे क्लिप्स हैं तो आप वो ऐप डाउनलोड कर लीजिए, तो आपका काम ऑटोमेट हो जाएगा। और बस अब आप जाके यहाँ पे प्रॉक्सी अटैच करिए। यहाँ पे आप पहली फाइल सेलेक्ट कर लीजिए और इस पे ज़रूर एक्शन पे वो करिएगा कि सारी फाइल्स को वो ऑटोमेटिकली ढूंढ ले। अब देखिए ये अपने आप पता लग गया इसको कि हमारी प्रॉक्सी फाइल्स कौन से फोल्डर में, और ये उसी फोल्डर में जाकर दिखा रहा है कि इन ओरिजिनल फाइल्स के प्रॉक्सी यहाँ पे है। बस अब आपको यहाँ पे जाके पहली वाली फाइल सेलेक्ट करनी है, सिर्फ पहली, और ओके करना है, बाकी सबको वो अपने आप लिंक कर देगा। तो हम इसको ओके करते हैं यहाँ पे, और ये हमारी सारी फाइल्स की प्रॉक्सी ऑन मतलब लिंक हो चुकी है इससे। हालांकि ये अभी ऑन नहीं हुई है, तो पहले हम टाइमलाइन पे लाते हैं, इसको मैं कीप एग्जिस्टिंग कर दूंगा। अब प्रॉक्सी को ऑन करने के लिए ना दोस्तों, आपको यहाँ पे प्लस के आइकन को दबाने के बाद प्रॉक्सी टॉगल का एक बटन है जिसपे ये देखिए प्रॉक्सी टॉगल, इससे प्रॉक्सी ऑन और ऑफ होती है। इसको आपको ड्रैग करके यहाँ पे लाना पड़ेगा। ओके करेंगे और जब आप इसको ऑन करेंगे तो आपके प्रॉक्सी, ये देखिए आप वीडियो की क्लिप्स की क्वालिटी देखिए, ऐसी प्रॉक्सी ऑन हो रही है, क्वालिटी गिर जा रही है, और जैसे ही मैं प्रॉक्सी ऑफ करूँगा वापस से हाई रेजोल्यूशन क्वालिटी आ जाएगी। आपको I think फ़र्क दिख रहा होगा। तो इस तरीके से आप प्रीमियर प्रो में प्रॉक्सी के साथ काम करते हैं। और जब आप सारा एडिट कंप्लीट कर लें तो आप यहाँ से जाके प्रॉक्सी को ऑफ कर दीजिए और इसको रेंडर कर लीजिए फुल रेजोल्यूशन में, एंड that's it.
आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपका कोई सवाल है तो इसके लिए वीडियो के नीचे कमेंट करें, मैं जल्दी से रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी आपसे बहुत ही विनम्र विनती है कि इस वीडियो को लाइक बटन दबाएं और मेरे चैनल पे सब्सक्राइब कर लो यार, ठीक है। आप लोग मेरे को मेरे Instagram पे भी मेरे को फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे भी अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हो डीएम के थ्रू। इस वीडियो के एंड में मेरा Instagram आईडी भी आ जाएगा। और that's it. मैं आपको जल्दी ही अगली वीडियो के साथ मिलता हूँ। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और एंजॉय करिए। And I will see you soon. Bye bye.